तो हाई फ्रेंड्स मेरा नम है मॉसम चत्री और आप दिखने टेकनिकल गाजट और इस वीडियो में हम लोग रियल्मी 3 का अन्बॉक्सिंग करेंगे एंड क्विक रिव्यू करने वाले इसका मतलब मैं बताऊंगा कि ये फोन कैसा है तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि मैंने ब्लाक कलर ब्लाक ब्लू आला मंगा है और 3GB RAM 32GB internal memory अब satisfying sound सुनने वाले हम लोग बॉक्स अन्बॉक्स हो चुका है अब देखो यार बॉक्स कॉंटेंट बताता हूँ मैं सबसे पहले हम लोग ये देखने वाले है कि Realme ने Realme के डब्बे में क्या दिया है तो Realme के डब्बे में आपको बैक कवर मेलेगा जो आकशली एक TPU के से बहुत अच्छा सिलिकॉन कवर है ये जो पेपर्स है उसको आप इंग्लिश सीखने के लिए या फिर रफ कोई बनाने के यूज कर सकते हो क्योंकि उसका वही काम आता है क्योंकि वह कोई काम नहीं आते इसमेजक्टर पिन इस वेरी इंपॉर्टेंट एंड देखेंगे कि इसमें क्या है ट्रिपल स्लॉट है या हाइब्रीड हाइब्रीड हाइब्र आइटिंक सो नहीं होगा तो फोन आप देख सकते हैं बहुत ही अमेजिंग दिख रहा है एंड फोन को साइड में रखते हैं अफकॉर्स बट एक जलक तो यार बनती है सो चार्जर जो है वो आक्चली 5V 2A का है मतलब नॉर्मल चार्जर नो क्विक चार्जिंग पी 70 सपोर्ट करता है बट पता नहीं यह फोन करता है कि नहीं स्क्रींग यूएसबी केबल में 9000 में ओके अट्सक्रींग साउंड सुना है सुनो अजिए अन्बॉक्सिंग अनभी बेस्ट पार्ट लगता है पीछे में आप ब्लाक ब्लू देख सकते हैं और यह कलर है और जो क्यामरा अचली काफी अचा है 13 MP प्लस 2 MP और यार फ्रेंट कैमरा भी बहुत अच्छा है क्योंकि इसमें 13 MP का फ्रेंट कैमरा है अफ्टू का अपर्चर है और जो स्क्रींगार्ड है वो प्री अप्लाइड है नोट दिस राइट साइड में आपको पावर बटन मिलेगा और पावर बटन के नीचे साइड ऐसी आप बॉटम साइड आओगे तो 3.5 audio jack, mic port, charging port and speakers आपको देखने मिलते हैं ब्लू कलर का नीचे का तो यह कुछ नया है gradient design बोलते हैं और लेफ्ट साइड में आपको volume rockers दिखने मिलेंगे plus minus मतलब volume उपर नीचे करने का and sim जो tray है वो actually 3 मतलब 3 slot को support करता है मतलब 2 sim plus 1 SD card which is nice डिस्प्ले के बारे में बात करें तो I think so 6.2 inch 720p की जगा 6.2 inch full HD देते तो जादा बहतर होता but no doubt यार आप 9000 अरप में और आप expect कर सकते हो but ठीक है 720p plus panel है चलता है and बहुती जो color है जो saturation ambience है जो display का quality है वो में को बहुत अच्छा लगा अब यार बात करते हैं हम लोग cameras के बारे में जो cameras हैं जैसे कि मैंने बताया था 13 plus 2 and the front camera है वो भी 13 megapixel का है जो photos यह capture करता है front as well as real दोनों से बहुत अच्छा capture होता है तो इसके उपर video definitely लाऊंगा मैं तो तुम लोग देख सकते हो processor है P70 P70 AI powered chipset है जो actually काफी अच्छा है gaming में photography में सब चीजों में मैं त्यार मैं gaming video में अच्छे से आपको explain करूँगा कि actually क्या यह मतलब हर game को चला सकता है नहीं बागे सब चीजे and note this thing this is very important जो front का face unlock है and जो back का fingerprint scanner है मैंने अपने life में इससे तेज यूज किया ही नहीं है यह सबसे तेज है fingerprint और face unlock so friends hopefully वीडियो अच्छी लगी होगी अब बात करते हैं best comment के बारे में best comment क्या है एक idea है मेरे तरफ से क्या आप लोग मेरे चल में feature होगी high button में link है वीडियो का देख सकते हो आज का best comment है unique youtuber की तरफ से so उन्होंने लिखा है कि happy holy holika slash holy and पठाका खरीदना है तो मेरे दुकान आना गोपाल पठाका भंडार सबसे सस्ता मिलेगा so जिसको जिसको पठाका खरीदना है वो of course जा सकता है unique youtuber के दुकान में गोपाल पठाका भंडार it's a joke fellas बता दे रहा हूं कोई serious मत हो so friends बहुत सारी वीडियोs realme 3 को पर आने वाली है तो subscribe कर लो चैनल को नहीं किया तो ntg family का हिस्सा बन जाओ so friends मैं hope करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आए होगी like कर देना channel को subscribe कर देना and share कर देना जिसको ये phone खरीदना है so friends मैं मिलता हूँ अगली किसी वीडियो में आपसे तब तक के लिए bye bye